डोसा खाना ऑलमोस्ट सभी को पसंद होता है, लेकिन दाल भिगोना, चावल भिगोना, फर्मेंट करना, ये सारे झंझट नहीं करने। लेकिन सूजी के डोसे में वैसा टेस्ट नहीं आता, क्यों नहीं आता, वो क्रिस्पी क्यों नहीं बनता, वो सारी प्रॉब्लम्स आज आपकी सॉल्व होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे मैं आपके साथ एकदम परफेक्ट रेसिपी क्रिस्पी suji dosa की शेयर करने वाली हूँ। साथ में आपके साथ शेयर करूँगी एक झटपट सी चटनी कम इंग्रेडिएंट्स में बनने वाली, जो इस डोसे के साथ आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेगी।
अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरे Instagram अकाउंट को भी फॉलो करें।
rava dosa और suji dosa बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधे कप चावल के आटे का इस्तेमाल किया है। ये जितना भी मैं बनाने वाली हूँ उसमें दो लोग आराम से डोसा खा पाएंगे। अगर आप ज़्यादा लोग खाने वाले हैं तो उस हिसाब से क्वांटिटी कम ज़्यादा कर लें। जितनी क्वांटिटी में हमने चावल का आटा डाला है सेम क्वांटिटी में इसमें मैं डाल रही हूँ रवा यानी कि सूजी। उसे थोड़ा सा मिक्सर में पीस लिया था ताकि बिल्कुल ये बारीक हो जाए और हमारे पतले क्रिस्पी से डोसे इसमें बनके तैयार हों। तो आधा कप और आधा कप यानी टोटल एक कप हो गया। अब वन चौथाई यानी कि वन फोर्थ कप इसमें मैं डाल रही हूँ मैदा, जो ऑल पर्पज़ फ्लावर होता है। थोड़ी सी डालेंगे दही। दही की कोई परफेक्ट क्वांटिटी नहीं है, आप थोड़ा सा डाल लें और मिक्स कर लें। अगर खट्टी दही है तो बहुत ही बढ़िया, लेकिन अगर नहीं है तो आप इसमें ताज़ा दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इन्हें करेंगे मिक्स। मिक्स करने के लिए थोड़ा सा पानी पहले डालें, एक साथ ज़्यादा ना डालें, और बाद में हम जब इसके सारे लम्स यानी कि गांठें निकल जाएंगे तब एक साथ पानी डालेंगे। क्वांटिटी फिर से बता दूं, आधा कप रवा था, आधा ही कप इसमें चावल का आटा था और एक चौथाई कप इसमें था मैदा। दही डाला, पानी डाला, मिक्स कर लिया। अब इसमें इनफ पानी मिक्स करेंगे, इसका एक पतला सा घोल बनाएंगे और इसे कम से कम दस पंद्रह मिनट, अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। ऐसा करने से ये होगा कि सूजी और जितने भी आटे वगैरह हमने डाले हैं वो अपने अंदर पानी एब्जॉर्ब करेंगे। हम नॉर्मल गेहूं का आटा भी जब गूंथते हैं तो उसे दस पंद्रह मिनट ऐसे ही छोड़ते हैं। ऐसा करना भी चाहिए क्योंकि हर एक आटे को अपने अंदर पानी एब्जॉर्ब करने का टाइम देना चाहिए। तो चलिए इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। जब तक हमारी सूजी रेस्ट कर ली, एक झटपट सी चटनी आपके साथ शेयर करती हूँ। चटनी बनाना भी एक झंझट वाला काम है, लेकिन यहाँ पे फटाफट बन जाएगी। ये मैंने लिया है हरा नारियल, बहुत थोड़ा सा लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नारियल का बुरादा यूज़ कर सकते हैं इस चटनी को बनाने के लिए। हरे नारियल के बदले नारियल का बुरादा डालें, थोड़ी से कड़े पत्ते और उसके साथ दो कलियाँ लहसुन की मैंने डाली हैं। बिल्कुल कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, दो लोगों का डोसा है तो उस हिसाब से। भुनी हुई मूंगफली, भुनी हुई नहीं है तो आप इसमें कच्ची भी डाल सकते हैं, या फिर अगर आपके पास चने की दाल है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। एक दो हरी मिर्चें डालेंगे और अगर तीखा पसंद है तो ज़्यादा हरी मिर्च डाल सकते हैं। थोड़ी सी दही खटास के लिए, और फिर इसके अंदर नमक डाल के इसे हम पीस लेंगे और फिर देखिए क्या मैजिकल आपकी चटनी बनकर तैयार होती है। ये देखिए पीसते वक्त कुछ इस तरीके से दरदरा सा है, तो इसमें हल्का सा पानी डालेंगे ताकि अच्छी तरीके से इसे बारीक कर सकें। पानी डाल के एक बार फिर से मैंने पीस लिया है। बहुत बढ़िया इसके अंदर कलर आया है, बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट, खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। आप अपने हिसाब से कुछ और चीज़ें, धनिया वगैरह भी इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट कोकोनट झटपट चटनी है जो हम डोसा के साथ सर्व करेंगे।
चलिए चटनी भी रेडी है, अब भूख भी लगी है, फटाफट डोसा बनाते हैं। आधा घंटा हो चुका है, कुछ इस तरीके का बैटर दिख रहा है। हमें बहुत पतला ही चाहिए। अगर इस स्टेज पे आपको ऐसा लगता है कि आपका बैटर इतना पतला नहीं है तो आपको इसमें और पानी ऐड करना होगा। कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए मैं बताऊंगी। जो हमने आटे वगैरह डाले थे सारे नीचे सेट हो गए हैं, गाढ़ सी बन गई है। तो बहुत ज़रूरी है कि आप इस स्टेज पे इसे अच्छी तरीके से हिलाएं, सारा आटा मिक्स करें। अब इसमें स्वाद के लिए चीज़ें डालेंगे। बिल्कुल बारीक कटा हुआ आपको इसके अंदर प्याज डालना है और प्याज को इस तरीके से हाथों से मसल कर डालें, क्योंकि प्याज के जो लच्छे होते हैं, जो लेयर्स होते हैं, आपस में चिपकी हुई होती है, उसे आपको स्प्रेड करनी है और फिर डालनी है। अब डालेंगे बिल्कुल बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है इन चीज़ों का। थोड़ा सा इसके अंदर डालेंगे कड़ी पत्ता, उसे भी काट लें। अगर बड़े टुकड़ों में होगा तो डोसे में शायद वो अच्छे तरीके से मिक्स ना हो पाए। अब हम इसमें डाल रहे हैं कैप्सिकम। ये पड़ी थी फ्रिज में इसलिए डाल रही हूँ, नहीं है तो ना डालें, बट इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जो टिपिकल rava dosa बनता है उसमें वो लोग नहीं डालते, बट मुझे अच्छा लगता है इसलिए मैंने डाल दिया है। अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा मसाला, आप इसे चाहें तो जीरा पाउडर या नॉर्मल कोई भी मसाला डाल सकते हैं। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसका हम डोसा बनाएंगे। यहाँ पे कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए बिल्कुल वाटरी है, जैसे दूध होता है, दूध कैसा लगता है या फिर थोड़ा सा गाढ़ा दूध कैसा लगता है, बिल्कुल वैसी कंसिस्टेंसी आपको रखनी है। यहाँ पे आप इसमें नमक चख लें। नमक तेज़ नहीं होना चाहिए बल्कि फीका होना चाहिए, क्योंकि डोसा बनने के बाद ये सारा पानी जब सूख जाएगा तो नमक अपने आप एडजस्ट हो जाएगा। तो ऐसा ना हो कि आप इस पानी को टेस्ट करें, बोलें अरे यार नमक कम है, नमक डाल दिया, फिर डोसे में नमक ज़्यादा हो जाएगा। तो चलिए इसे बनाने के लिए नॉन स्टिक तवा ही बेस्ट रहता है, क्योंकि ये थोड़ा थोड़ा चिपकता है। तो आप नॉन स्टिक तवे को पहले बहुत अच्छे से गर्म करें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपका तवा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है तो जाली यहाँ पे जो आप बनते हुए देख रहे हैं वो नहीं बनेगी। तो ऐसे छिड़कते हुए जहाँ जहाँ खाली जगह है वहाँ पे आप इसे बनाएं। पहले तवे को अच्छे से ग्रीस कर लें, मैं भूल गई आपको बताना, आप तेल से अच्छे से ग्रीस कर लें, गर्म कर लें और उसके बाद में इसे इस तरीके से ड्रॉप करें। अब मीडियम फ्लेम पे इसे आराम से तसल्ली से पकने दें, क्योंकि इसमें काफ़ी सारा पानी है तो इसे पकने में भी ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसे इसे पकने देते हैं। मैंने यहाँ पे देखिए मीडियम कर दिया है फ्लेम, धीरे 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 क्रिस्पी होता रहेगा। थोड़ी देर के बाद जब आपको लगे कि हाँ ये तवे से छूट रहा है, यानी कि डोसा बिल्कुल पक गया है, यहाँ पे मैंने मीडियम क्रिस्पी रखा है, मतलब ब्राउन सा कलर रखा है। आप इससे ज़्यादा क्रिस्पी भी कर सकते हैं, मतलब किसी किसी को एकदम डार्क ब्राउन वैसा पसंद है, आप चाहें तो वैसा कर लें, इसे निकाल दें। दूसरा डोसा बनाने से पहले बैटर को फिर से एक बार हिला लें, क्योंकि सारी सूजी और आटा नीचे की तह में लग जाती है। तो चलिए अभी सर्व करते हैं इसे। वो जो पहला मैंने गोल गोल डोसा बनाया था वो तो खा लिया मेरी बेटी ने, ये दूसरा मैंने बनाया था जो बिल्कुल गोल नहीं टेढ़ा मेढ़ा बनाया था। देखिए कितना मस्त लग रहा है, मुंह में आपके भी पानी आ रहा होगा, बिल्कुल शाइन कर रहा है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। आप भी इसी तरीके से इसे ट्राई करें। अगर आपको कोई डाउट्स है तो मुझे पूछें और मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें।